Hello everyone, welcome to Saroj mathematics tutorial. मेरे यूट्यूब चैनल पर आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। तो यूजीसी द्वारा गाइडलाइंस जारी किए गए हैं, examination calendar, academic calendar, assessment और एग्जामिनेशन पैटर्न क्या होने वाले हैं, इस पर पूरी डिटेल गाइडलाइन आ चुकी है। तो सीधे चलते हैं यूजीसी द्वारा जारी किए गए उस गाइडलाइन की तरफ। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करें, वीडियो को एक लाइक ज़रूर कर दें और नोटिफिकेशंस के लिए बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें। तो चलिए हम चलते हैं उस नोटिफिकेशन या गाइडलाइंस जो यूजीसी ने जारी किए हैं। जो इवन सेमेस्टर थे वो फर्स्ट जनवरी 2020 को स्टार्ट हुए थे, सस्पेंड कर दिए गए थे 16 मार्च के करीब। उसके बाद टीचिंग लर्निंग जहां तक पॉसिबल हुई वहां 16 मार्च ऑनवर्ड्स ऑनलाइन हो रहे हैं, जहां पर भी पॉसिबल हो 31 मई 2020 तक। उसके बाद यूजीसी ने गाइडलाइंस दिए हैं कि फर्स्ट जून से लेके फिफ्टींथ जून तक project work etcetera, internal report etcetera submission हो जाने चाहिए और समर वेकेशंस डिक्लेयर होने चाहिए सिक्सटीन्थ जून 2020 से थर्टी जून 2020 तक यूनिवर्सिटीज़ एंड कॉलेजेस में। टर्मिनल और सेमेस्टर या टर्मिनल ईयर के एग्जामिनेशन फर्स्ट जुलाई से लेकर फिफ्टीन जुलाई तक और इंटरमीडिएट सेमेस्टर या ईयर एग्जामिनेशन सिक्सटीन्थ जुलाई से थर्टी फर्स्ट जुलाई तक हो जाने चाहिए। साथ ही साथ इवैल्यूएशन और डिक्लेरेशन ऑफ रिजल्ट थर्टी फर्स्ट जुलाई तक होने चाहिए टर्मिनल सेमेस्टर या ईयर के लिए और इंटरमीडिएट सेमेस्टर या ईयर के लिए फोर्टीन्थ अगस्त तक रिजल्ट के डिक्लेरेशन हो जानी चाहिए। चलिए ये तो हो गई एग्जामिनेशन के बारे में। तो ये इससे अंदाज़ा लग रहा है कि एग्जामिनेशन जो है वो जुलाई में कंडक्ट कराए जा रहे हैं, जो पहले मई में होते थे। चलिए आगे देखते हैं। एग्जामिनेशन पैटर्न भी के लिए भी गाइडलाइंस जारी किए गए हैं। इसके पहले MPhil या PhD स्टूडेंट्स के बारे में जान लें जिनकी एक्सपायरी डेट हो चुकी है, जिनके सबमिशन के डेट चले गए हैं, निकल गए हैं, एक्सपायर हो गए, तो उनको क्या करना है, उनको सिक्स मंथ्स की एक्सटेंशन दी गई है। Expiry date regular prescribe period से सिक्स मंथ्स तक और वो अपने डेट एक्सटेंडेड समझ लें और अभी छः महीने के अंदर वो बाकी का अपना काम जो रह चुका है, रह गया है, वो सबमिट कर सकते हैं। तो ये सिक्स मंथ्स की एक्सटेंशन MPhil या PhD वालों को दी गई है। चलिए आगे देखते हैं। और MPhil या PhD वालों कैंडिडेट्स के लिए जो वाइवा वो वाइवा के एग्ज़ाम होते हैं उनको video conferencing, Skype etcetera, Google, Microsoft technology की मदद से लिए जाने की अभी ज़्यादा से ज़्यादा कोशिश की जाएगी। तो कांटेक्ट में ना आ सके कैंडिडेट्स, इसके लिए video conferencing, Skype, Microsoft technology की मदद से उनके वाइवा का के काम को कंप्लीट किया जाएगा, यानी पेंडिंग नहीं रखा जाएगा। चलिए आगे और भी चीज़ें देख।
सोशल डिस्टेंसिंग को ध्यान में रखते हुए ये भी डिसीजन लिया जा सकता है बहुत जगहों पे कि ग्रेडिंग कर दी जाएगी स्टूडेंट्स की, जिसमें 50 परसेंट मार्क्स जो है इंटरनल इवैल्यूएशन जो ऑलरेडी हो चुके हैं उनके हिसाब से होगी और 50 percent marks carry forward means previous semester में कैसी परफॉर्मेंस थी स्टूडेंट की उसके हिसाब से 50 परसेंट दिए जाएंगे। इस तरह 100 परसेंट को दो, 100 परसेंट मार्क्स को दो पार्ट में डिवाइड किया है, 50 परसेंट इंटरनल इवेल्युएशन को और 50 परसेंट जो पिछले सेमेस्टर के एग्जामिनेशन के परफॉर्मेंस है उसके हिसाब से इस बार ग्रेडिंग कर दी जाएगी। तो ये एक अच्छी बात है कि सोशल, और अगर कहीं पॉसिबल होगा तो इन ऑनलाइन एग्जामिनेशन कंडक्ट करना, तो वहाँ पर ऑनलाइन एग्जामिनेशन कंडक्ट की जाएगी। चलिए और आगे देखें हम 2020-21 के लिए जो सेशन स्टार्ट होने वाले होते हैं उनके लिए अभी जो ये है नया सजेशन गाइडलाइंस यूजीसी गाइडलाइंस की तरफ की फर्स्ट अगस्त से उसे शुरू किया जाएगा और फर्स्ट अगस्त से लेकर थर्टी फर्स्ट अगस्त तक एडमिशन की प्रोसेस को जारी रखा जाएगा। और इसके बाद ये पूरी डिटेल आप स्क्रीन पर देख सकते हैं किस तरीके से एकेडमिक कैलेंडर बनाया गया है 2020-21 सेशन के लिए। चलिए बात करते हैं नेट एग्जामिनेशन की यहाँ पर, क्योंकि सारे एग्जामिनेशन जुलाई के जुलाई या अगस्त में लिए जा रहे हैं तो टेंटेटिवली नेट की परीक्षा भी जुलाई या अगस्त में हो सकती है या उसके बाद सितंबर में ली जा सकती है। तो होप ये सेशन आप सभी के लिए यूजफुल। ये गाइडलाइंस मैं आपको दिखा दूं, ये गाइडलाइंस आई हुई है यूजीसी की तरफ से, UGC guidelines on examination and academic calendar for the universities in view of this lockdown. तो होप ये सेशन आप सभी के लिए यूजफुल रहा होगा। इस तरह के यूजफुल सेशन लेके मैं फिर आपके पास आती रहूंगी। तब तक के लिए आप सभी को best wishes. Thank you very much.